हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-02 का ऑल इंपॉर्टेंट टॉपिक्स स्टडी करने वाले हैं। MHI-02 की बुक में जितने भी लेसन है, हर लेसन के अंदर में से कौन सा टॉपिक इंपॉर्टेंट है, किस टॉपिक का आपके एग्जाम में आने का ज़्यादा चांस है, कौन सा टॉपिक किस तरीके से प्रेजेंट किया जा सकता है आपके एग्जाम में, किस तरीके से पूछा जा सकता है। साथ ही साथ अब आपके पंद्रह दिन बचे हुए एग्जाम के लिए, दिसंबर दो हज़ार तेईस में एग्जाम होने वाला है, फर्स्ट दिसंबर से आपका एग्जाम स्टार्ट हो जाएगा। तो किस तरीके से आपको स्टडी करना है, क्या स्ट्रेटेजी होना चाहिए, कहाँ से स्टडी करना चाहिए, किस बुक का यूज करना चाहिए, ठीक है, आप कहाँ से स्टडी करोगे तो आपके अच्छे नंबर बन सकते हैं। जो स्टूडेंट स्टार्टिंग से पढ़ता आ रहा है और जो स्टूडेंट लास्ट में पढ़ने वाला है, दोनों के लिए क्या स्ट्रेटेजी होना चाहिए, इसके बारे में भी इस वीडियो के अंदर में हम डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ पचास से ज़्यादा टॉपिक हम यहाँ पे कवर करने वाले हैं और देखेंगे कि पचास टॉपिक में से कौन सा टॉपिक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, मोस्ट रिपीटेड टॉपिक बनने वाला है जो एग्जाम में आ सकता है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और डिटेल में समझते हैं। सबसे पहले हम अपने थोड़े से बुक के बारे में बात करें तो MHI-02 MA History का बुक है आपके फर्स्ट ईयर का, जिसके अंदर में हम बात करते हैं मॉडर्न वर्ल्ड के बारे में, आधुनिक विश्व के बारे में। आधुनिक विश्व में सबसे पहले हम बात करेंगे पुनर्जागरण से, ज्ञानोदय से, कि किस तरीके से लोगों के अंदर में जन जागृति आई, किस तरीके से लोगों के अंदर में ज्ञान आया, ज्ञान का उदय हुआ और वहां से कौन कौन से इवेंट किस तरीके से आगे बढ़ते चले जाते, चाहे राज्य का निर्माण हो, चाहे पूंजीवादी सिद्धांत हो और बाकी जो समाजवादी सिद्धांत हो, क्रांतिकारी जो विचारधारा आई और राइट्स के बारे में, अधिकारों के बारे में लोगों के अंदर में जन जागृति आई, तो क्या किस तरीके से इवेंट आगे बढ़ता है, इसके बारे में इस बुक के अंदर में हम कवर करने वाले हैं। हमारा सबसे पहला लेसन आता है पुनः जागरण, जिसके अंदर में एक टॉपिक हम कवर करते हैं पुनः जागरण का। इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, टॉपिक कई बार एग्जाम में पूछा जाता है कि पुनः जागरण है क्या, पुनः जागरण से आप क्या समझते हैं, जो आधुनिक इतिहासकार हैं उनका क्या मानना है पुनः जागरण को लेकर, पुनः जागरण व्यक्तिवाद है क्या, इसके बारे में क्वेश्चन बनकर आता है। ठीक है, तो पुनः जागरण है क्या, इससे रिलेटेड क्वेश्चन आ जाता है, तो इसको आपको स्टडी करना है। चौदह से लेकर सोलह शताब्दी का जो बीच का जो टाइम पीरियड होता है ना, उसको हम पुनः जागरण के अंदर में काउंट करते हैं। इस टाइम पीरियड के अंदर में ना लोग जो थे धर्म को लेकर जागरूक हो रहे थे। धर, धर्म है क्या, ईसाई धर्म हो चाहे दूसरा धर्म हो, उसको लेकर लोगों के अंदर में किस तरह का पकड़ बन रहा था, क्या समझदारी बन रही थी। ठीक है, जब धर्म हावी हो जाता है ना लोगों के ऊपर में, तो वहां पे लोगों को जागने की जरूरत होती है, जन जागृति करने की जरूरत होती है, जागरण करने की जरूरत होती है। तो पुनः जागरण, दोबारा से जगना यहाँ पे स्टार्ट हो जाता है। तो पुनः जागरण का जो टॉपिक है ये इंपॉर्टेंट है, रिसेशन इसको कहा जाता है, तो इंपॉर्टेंट टॉपिक रहने वाला है। इस वाले टॉपिक को आपको स्टडी करके जाना है, इसको आप स्टार मार्क कर सकते हो। चैप्टर नंबर टू के अंदर में जाते हैं। देखो आपका जो बुक है ना यूनिट में डिवाइड है, पर यहाँ पे हम चैप्टर में करने वाले हैं। टोटल सत्ताईस अट्ठाईस चैप्टर है आपके बुक के अंदर में। हर चैप्टर के अंदर में जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है ना उसको हम यहाँ पे देखने वाले हैं। तो चैप्टर नंबर वन के अंदर में पुनर्जागरण का टॉपिक आता है, इंपॉर्टेंट टॉपिक है। दूसरा हमारा टॉपिक होता है ज्ञान उदय का। ज्ञान उदय को हम प्रबोधन काल भी कहते हैं, विवेक का युग भी कहते हैं। अगर आपका क्वेश्चन बनकर आ जाए कि प्रबोधन काल क्या है, प्रबोधन काल से आप क्या समझते हैं, प्रबोधन काल की विवेचना कीजिए, तो भी आपको ज्ञानोदय को ही डिफाइन करना है। विवेक का युग पूछा जाए तो भी आपको ज्ञानोदय को ही डिफाइन करना है। देखो मैं आपको हर बार ना जितने पीछे की वीडियोस देखोगे हर बार मैं आपको सजेस्ट करता हूं कि आप किसी चैप्टर को बहुत अच्छे से पढ़ लिए, बट मेन चीज क्या होता है ना, क्वेश्चन के पैटर्न को समझना। क्वेश्चन के पैटर्न को जब तक आप समझोगे नहीं, आप एग्जाम में अच्छे नंबर नहीं ला सकते हो, क्योंकि क्वेश्चन के पैटर्न को जब समझोगे ना, तब आपको समझ में आएगा कि इसका आंसर किस तरीके से लिखना है, पूछा क्या जा रहा है और किस तरह से क्या चीज बताना है, तब आप उसको बता पाओगे। वो समझ में कैसे आएगा, तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा सबसे बेस्ट स्ट्रेटेजी होती है एग्जाम में लास्ट टाइम पीरियड के अंदर में तैयारी करने का कि आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर की स्टडी करो, लास्ट फाइव ईयर के क्वेश्चन पेपर की स्टडी कर लो, या जितना आपसे बन सके ना, पाँच साल, दस साल, आठ साल, बारह साल, जितने का बन सके, जितने का आपसे कर सकते हो, उसके प्रीवियस ईयर की क्वेश्चन पेपर की स्टडी करो। चाहे आप MA History के स्टूडेंट हो, चाहे फर्स्ट ईयर के हो, सेकंड ईयर के हो, चाहे कुछ भी कोर्स कर रहे हो, प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन पेपर्स होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, एक तरह से ब्रह्मास्त्र के तौर पे काम करते हैं। ठीक है, समझ में आता है। तो आपको करना क्या है, तो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर को स्टडी करोगे, जितना ज़्यादा आप क्वेश्चन पेपर को स्टडी करोगे तो आपका उससे ना क्वेश्चन की जो पैटर्न है ना वो समझ में आ जाता है कि किस तरीके से क्या पूछा जा रहा है। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर MA History के The E Nub के ऊपर में आपको मिल जाएगा, जिसके लिए आपको The E Nub के चैनल को ज्वाइन करना पड़ेगा, सब्सक्राइब करना पड़ेगा, जिसके बाद आप उन वीडियोस को देख सकते हो और उससे आपका जो सिलेबस है बहुत हद तक कवर हो जाएगा और अच्छे नंबर के लिए आप उसमें तैयारी कर सकते हो और अच्छे नंबर ला सकते हो। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर दूसरा जो टॉपिक रहता है यहाँ पे ज्ञानोदय का रहता है। दूसरे चैप्टर के अंदर में ज्ञान उदय, जहाँ पे लोगों के अंदर में ज्ञान की उत्पत्ति होती है, विवेक का युग शुरू हो जाता है, जहाँ पे लोगों को ज्ञान आता है कि क्या चीज है सही क्या गलत है, उसके बारे में जानते हैं। इसका जो टाइम पीरियड रहता है ना, तो सोलह से सत्रहवीं शताब्दी के बीच के टाइम पीरियड को हम ज्ञानोदय का टाइम पीरियड के तौर पर जानते हैं। तीसरा हमारा चैप्टर, ये जो पहला और दूसरा जो टॉपिक है ना, दोनों इंपॉर्टेंट है। अगर पहला टॉपिक आ रहा है तो दूसरा टॉपिक नहीं आएगा, दूसरा टॉपिक आ रहा है तो पहला टॉपिक नहीं आएगा। दोनों में से एक टॉपिक कंफर्म होता है आपके एग्जाम के अंदर में, इनको मार्क करके चल सकते हो। हमारा तीसरा चैप्टर आता है जिसके अंदर हम बात करते हैं ज्ञानोदय की आलोचना के बारे में। इस चैप्टर के अंदर में टोटल तीन टॉपिक आते हैं। अब तीन में से कौन कौन से टॉपिक है, किस तरह के टॉपिक है, इसको हम देखते हैं थोड़ा सा डिटेल में। यहाँ पे सबसे पहले जो आपका टॉपिक आता है ना बनकर, तो यहाँ पे आता है कि रोमांटिकों द्वारा ज्ञानोदय की आलोचना। ठीक है, रोमांटिकों के द्वारा ज्ञानोदय की आलोचना, क्या आलोचना की गई, किस तरह की आलोचना की गई, इसके बारे में हम बात करते हैं। रोमांटिक, रोमांटिक है क्या? यहाँ पे हम रोमांटिक वाला वो नहीं कह रहे कि जो आपकी गर्लफ्रेंड या आपका दोस्त किसी ने बोला भाई रोमांटिक हो रहा है तो बहुत ज्यादा, आपकी वाइफ बोल रही है रोमांटिक हो जाओ, या आपकी गर्लफ्रेंड, ये रोमांटिक उसके बारे में नहीं। ये रोमांटिक कौन है? इतिहासकार है, जिन्होंने अपना एक विचारधारा रखा। ठीक है, इनकी एक आइडियोलॉजी थी जिसके बारे में हम स्टडी करते हैं। तो रोमांटिक जो थे ना, रोमांटिको, इनके द्वारा, मतलब ये ग्रुप है एक तरीके का, इनके द्वारा क्या आलोचना की गई ज्ञानोदय की विचारधारा का, ज्ञानोदय को लेकर इनका क्या मानना था, इसके बारे में आपको डिफाइन करना होगा। दूसरा यहाँ पे टॉपिक रहता है ज्ञानोदय के चिंतक, ठीक है, जिसमें हम कार्ल मार्क्स के बारे में बात करते हैं कि कार्ल मार्क्स का क्या मानना था ज्ञानोदय को लेकर। और वहीं पे फ्रैंक फ्रंट जो स्कूल के इतिहासकार थे उनका क्या मानना था, विचारक जो थे उनका क्या मानना था ज्ञानोदय को लेकर, इसके बारे में हम बात करते हैं। तीनों टॉपिक अच्छे हैं, आप स्टडी करके चल सकते हो, बट पीछे कई सालों से एग्जाम में आया नहीं है, बट फिर भी आपको स्टडी करके जाना चाहिए। अगर आप दे रहे हो ना टाइम, तो मान लो इस वाले क्वेश्चन पे ज्यादा टाइम दिया तो इस वाले पे थोड़ा सा टाइम देके चल सकते हो, जिससे टॉपिक आपके माइंड में रहे, क्या आइडियोलॉजी थी ये आपको क्लियर रहे, आगे इन फ्यूचर भी आपका काम आ सकता है। ठीक है, समझ में आता है कि चैप्टर नंबर थर्ड का। चैप्टर नंबर फोर की ओर बढ़ते हैं। चैप्टर नंबर फोर में हम बात करते हैं राज्य के सिद्धांत के बारे में। भैया देखो, सबसे पहले ना राज्य का सिद्धांत बहुत ज्यादा जरूरी होता है। जब किसी भी अधिकार के बारे में बात करते हैं ना, तो अधिकार क्या हवा में मांगोगे आप? हवा में तो नहीं मांग सकते ना, उसके लिए आपको एक बाउंड्री चाहिए होती है, एक क्षेत्र चाहिए होता है। उसके लिए हम राज्य की विचारधारा के ऊपर में डिस्कस करते हैं कि राज्य है क्या, इसकी विचारधारा के बारे में बात करते हैं। तो राज्य के सिद्धांत का चैप्टर इंपॉर्टेंट चैप्टर रहता है। अब इसके अंदर में क्या आता है, तो टोटल पांच टॉपिक आते हैं इस पूरे चैप्टर के अंदर में, जिसमें हमारा पहला टॉपिक रहता है राज्य के उदारवादी धारणा। अब देखो उदारवादी धारणा है क्या, तो मतलब ना लोगों के बीच में अलग अलग मतभेद होता है। आपके घर में पांच फैमिली है, तो कोई फैमिली मान लो बीजेपी पार्टी को सपोर्ट करती है, कोई आम, आम आदमी पार्टी को सपोर्ट करती है, तो वहां पे मान लो पार्टी को भूल जाओ, यहाँ पे आइडियोलॉजी के बारे में समझो कि उनकी एक अलग अलग विचारधारा है। बीजेपी की राइट विंग विचारधारा है, आम आदमी या कांग्रेस की लेफ्ट विंग विचारधारा है, तो यहाँ पे अलग अलग तरह की विचारधारा है। तो सेम इसी तरह से उदारवादी विचारधारा, तो राज्यों को लेकर उदारवादी लोगों की क्या विचारधारा थी, इसके बारे में हम बात करते हैं। दूसरा टॉपिक रहता है यहाँ पे राज्य के परिप्रेक्ष्य में मार्क्सवादी विचारधारा, सेम कि मार्क्सवादी लोगों की क्या विचारधारा थी। तीसरा टॉपिक यहाँ पे आता है कल्याणकारी राज्य के बारे में। कल्याणकारी राज्य होता क्या है? एक नॉर्मल राज्य जहां पर एक नॉर्मल राज्य होता है, दूसरा राज्य ऐसा राज्य जिसमें ना गवर्नमेंट जो है वो लोगों के वेलफेयर के लिए काम कर रही है। वेलफेयर मतलब क्या, जहां पे लोगों की जो भलाई के कारण ना उसके वेलफेयर के लिए कार्य कर रही है। जहां पे मतलब क्या होता है कि जैसे कोई भी गरीब है, कोई मजदूर है, उसके लिए कार्य करना, उसके भलाई के बारे में सोचना। आज के समय में अगर कोई गवर्नमेंट ऐसा सोच रही होती है ना तो बहुत बड़ी बात है, वहां पे नहीं सोचा जाता है। एक वर्ग है जो बहुत ज्यादा बढ़ रहा है, दूसरा वर्ग है जो बहुत ज्यादा नीचे दबता जा रहा है। तो रीजन क्या, ऐसा नहीं कि देश आगे नहीं बढ़ रहा या वो वर्ग आगे नहीं बढ़ रहा, कुछ लोग तो जानबूझकर आगे नहीं बढ़ना चाहते। तो वहां पे कल्याणकारी राज्य की जो विचारधारा है उसका क्या मतलब है, क्या बनता है राज्य के सिद्धांत के अंदर में कल्याणकारी राज्य का क्या मतलब है, ठीक है, वेलफेयर के लिए किस तरीके से लोगों के काम करती है कल्याणकारी राज्य, इसके बारे में यहाँ पे हम डिस्कस करते हैं। ठीक है, तीसरा टॉपिक रहता है इस चैप्टर का। आपका जो चौथा टॉपिक आता है यहाँ पे राज्य के नारीवादी सिद्धांत। अब देखो नारीवादी सिद्धांत के अंदर में क्या होता है कि जहां पे हम महिलाओं के बारे में बात करते हैं, महिलाओं का जो पक्ष होता है, नारियों का जो पक्ष होता है, आपने फेमिनिस्ट के बारे में सुना होगा, जहां पे वो महिलाओं के लिए आवाज उठाती है। ठीक है, तो यहाँ पे सेम राज्य के अंदर में महिलाओं का क्या रोल है, उनको उनको लेकर क्या दायित्व है, उनको लेकर क्या सिद्धांत निकल के आता है, विचारधारा निकल कर आता है, इसके बारे में हम बात करते हैं। जो ये पक्ष है सिर्फ नारियों के बारे में बात करता है।
अब यहाँ पे हम आगे बात करें तो उदारवादी समतावादी, ठीक है, उदारवादी समतावादी राज्य। यहाँ पे उदारवादी समतावादी राज्य का एक अलग विचारधारा निकल कर आता है कि इनका भी राज्य को लेकर एक कॉन्सेप्ट क्या है, ठीक है, कि स्टेट को लेकर प्रॉपर कॉन्सेप्ट क्या है, इसके बारे में यहाँ पे हम डिस्कस करते हैं। तो पांच अलग अलग कॉन्सेप्ट के बारे में यहाँ पे हम बात करते हैं। कई बार इस चैप्टर में से टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन बनकर आ जाते हैं कि कल्याणकारी राज्य के बारे में बताइए, ठीक है, उदारवादी समतावादी राज्य के बारे में बताइए, नारीवादी सिद्धांत को बताइए। और कई बार एक बड़े क्वेश्चन बनकर आते हैं जिसमें अगर मैं टॉपिक अगर आपको बताऊं कि कौन सा टॉपिक आपको इसमें से प्रॉपर तरीके से स्टडी करना चाहिए, तो तीन टॉपिक को आप मार्क कर लो, ठीक है, मार्क्सवादी विचारधारा का मार्क कर लो, कल्याणकारी राज्य का मार्क कर लो और नारीवादी सिद्धांत के बारे में मार्क कर लो। ये टॉपिक टिप्पणी बेस पे भी आते हो, कई बार मेन क्वेश्चन के अंदर में भी बनकर आ जाता है, ठीक है, समझ में आता है। आगे बढ़ते हैं, अगला जो हमारा चैप्टर आता है चैप्टर नंबर फाइव, जहां पे हम बात करते हैं पूंजीवादी अर्थव्यवस्था और इसकी आलोचना के बारे में। पूंजीवादी अर्थव्यवस्था है क्या भैया, पूंजीवादी अर्थव्यवस्था के अंदर में आता क्या है? तो पूंजीवादी अर्थव्यवस्था के अंदर में हम बात करते हैं मार्क्स, जो कार्ल मार्क्स थे, मार्क्स और एंगल्स के बारे में, इनकी विचारधारा क्या थी, ये पूंजीवाद की आलोचना किस प्रकार से करते हैं, मार्क्स की विचारा क्या विचारधारा क्या थी पूंजीवाद को लेकर, एंगल्स की विचारधारा क्या थी पूंजीवाद को लेकर, इसके बारे में हम बात करते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक यही रहता है, आपको इस वाले टॉपिक को स्टडी करना है, पूंजीवाद की आलोचना को, ठीक है, एंगल्स और मार्क्स की विचारधारा को लेकर कि इनका विचारधारा क्या है। दूसरा यहाँ पे टॉपिक आता है पूंजीवाद की आलोचना करने का, क्रिश्चियन समाजवादी क्या। तो ये वाला टॉपिक ज्यादा बार मैंने क्वेश्चन में कहीं रिपीट होते देखा नहीं है, पर मार्क्स वाला जो टॉपिक है ना, ये वाला रिपीट होते देखा है। अब देखो, कई बार आपके मन में ना एक क्वेश्चन आएगा कि मैं ये जो वीडियो बना रहा हूँ, ये जो मैं टॉपिक इंपॉर्टेंट है नहीं इंपॉर्टेंट है, ये वो बोल रहा हूँ, कैसे बोल रहा हूँ। तो दो चीजें हैं, सबसे मेन चीज क्या है, एक तो एक्सपीरियंस, काफी समय से मैं पढ़ा रहा हूँ, IGNOU से जुड़ा हुआ हूँ, दिल्ली विश्वविद्यालय के अंदर में मैंने पढ़ाया, ठीक है, वहाँ जो सोल के स्टूडेंट्स उनको मैं पढ़ाया हूँ, टाइम दिया हूँ पढ़ाने के लिए, तो एक अच्छा खासा एक्सपीरियंस है बच्चों के साथ में। दूसरा चीज क्या है कि इन जितने भी टॉपिक आपको इस वीडियो के अंदर में दिख रहे हैं ना, जो मैं बताने वाला हूँ, सारे टॉपिक आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर से उठाए गए हैं। पिछले पांच से छह साल का क्वेश्चन पेपर को सॉल्व किया है, उसके अंदर में से मैंने टॉपिक उठाया है। साथ ही साथ जो आपके असाइनमेंट है ना, असाइनमेंट के क्वेश्चंस लिए हैं, असाइनमेंट के तीन साल के क्वेश्चन में से ना मैंने फाइंड आउट किया कि ये वाला क्वेश्चन, ये वाला टॉपिक पर्टिकुलर इस वाले चैप्टर का है, इस वाले यूनिट में से आ रहा है, तो इस वाले को उठा के यहाँ डालो, और इस क्वेश्चन के अंदर में ये जो टॉपिक है इस तरीके से बनेगा, तो ये वाला टॉपिक मेन है, इसको यहाँ रखो, इस तरीके से किया गया। अगर किसी चैप्टर का टॉपिक नहीं है तो उसमें बुक की हेल्प लेकर वहां से टॉपिक फाइंड आउट किया गया है। और जब आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करते हो ना, तो आपको खुद ही एक एक्सपीरियंस हो जाता है कि कौन सा टॉपिक किस चैप्टर से सबसे ज्यादा बार रिपीट हो रहा है, किस चैप्टर में से सबसे ज्यादा ज्यादा बार क्वेश्चन आने के चांसेस है, आपको खुद ही अंदाजा मिल जाता है। तो यहाँ पे आपको किसी और की हेल्प लेने की जरूरत नहीं रहती है। तो मैं तो रिक्वेस्ट यही कहूंगा कि जो स्टूडेंट स्टार्टिंग से पढ़ते आ रहे हैं और जो स्टूडेंट लास्ट में पढ़ने जा रहे हैं, जिनके पास टाइम नहीं था, अब लास्ट में पढ़कर नंबर लाना चाहते हैं, तो उनके लिए ब्रह्मास्त्र के तौर पर प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर काम करते हैं। लास्ट फाइव ईयर की वीडियोस देखिए The E nub के ऊपर में जाकर, आपको जस्ट मेंबरशिप लेना पड़ेगा The E nub का, ज्वाइन करना पड़ेगा, सब्सक्राइब करना पड़ेगा, जिसके बाद आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर को देख सकते हो। इसका बेनिफिट क्या होता है, आप ऐसे जाकर देखिए मत, सबसे पहले तो जो कमेंट बॉक्स है उसको देखिए, जो स्टूडेंट हैं जिन्होंने उस वीडियो की मदद से एग्जाम दिया था और उनका क्या रिस्पॉन्स रहा उसको देखिए, ठीक है। बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे थे जिन्होंने एग्जाम वाले दिन देखा और उनका रिस्पॉन्स बहुत अच्छा है, एग्जाम बहुत अच्छा करके आए, तो उसके बेसिस पे आप जाकर देखिए। और या फिर आप अगर वीडियो नहीं देखना चाहते तो IGNOU के साइट पे से डायरेक्ट प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पर डाउनलोड कीजिए, खुद सॉल्व कीजिए, आपको बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस मिलने वाला है। स्टार्टिंग के जो first second third question paper होते हैं ना, वो आपको समझ में नहीं आएंगे, थोड़ा टाइम लगेगा ज़्यादा, पर जैसे ही आप फोर्थ क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करोगे ना तो आपको ये समझ में आएगा कि ज़्यादातर क्वेश्चन जो है रिपीट हो रहे हैं और आपको ईजी हो जाएगा सॉल्व करना, जिससे आपका एक्सपीरियंस भी बनेगा और आंसर राइटिंग प्रैक्टिस भी आपकी होती चली जाती है, जो आपके लिए एक प्लस पॉइंट बनकर आता है। तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर ना सिर्फ आपका सिलेबस कंप्लीट नहीं कराता, आपका नॉलेज इनहेंस नहीं करता, आपके साथ साथ में राइटिंग स्किल के ऊपर भी वर्क करता है, बाकी चीज़ों भी वर्क करता है, टाइम मैनेजमेंट भी आपको सिखाता है, जो जिसका बेनिफिट आपको एग्जाम में भी मिलता है, ठीक है। यहाँ पे समझते हैं, आगे बढ़ते हैं अगले चैप्टर की ओर। चैप्टर नंबर सिक्स, जहां पे हम बात करते हैं सामाजिक संरचनाओं के बारे में। समाज के अंदर में किस प्रकार की संरचना है, क्या संरचना है, उसके बारे में यहाँ पे हम डिस्कस करते हैं चैप्टर नंबर सिक्स में, जहां पे एक टॉपिक इंपॉर्टेंट बनकर आता है आधुनिक समाज और विश्व समाज के बारे में। आज का आधुनिक समाज है क्या, आधुनिक समाज में किस प्रकार की गतिविधियां घटती हैं, इसके बारे में बात करते हैं। विश्व समाज है क्या, विश्व समाज के अंदर में किस प्रकार से चीजें होती हैं। अब देखो जो आज का है, मैं जो लैपटॉप यूज कर रहा हूँ लेनोवो का है, ठीक है, जो मैं टैब यूज कर रहा हूँ, राइटिंग पैड यूज कर रहा हूँ एक्सपी का है, ठीक है, दोनों अलग अलग कंट्री से मेरे पास आई, ठीक है। फोन यूज कर रहा हूँ किसी और कंपनी का है, घर में बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट हैं जो किसी और कंपनी के, विदेशी कंपनी या फिर कहीं और की कंपनी है। अब ये कोई फोन एप्पल का यूज कर रहा है, अमेरिकन कंपनी है, ठीक है, तो कहां से आपके पास आ गई, कैसे आ गई, तो भूमंडलीकरण के कारण से, ग्लोबलाइजेशन के कारण से। अब देखो अमेरिका की कंपनी भारत में आके सामान बेच रही है, भारत की कंपनी अमेरिका में जाके सामान बेच रही है, तो पॉसिबल कैसे हुआ, तो आज के आधुनिक समाज या विश्व समाज के कारण से, जिसके कारण से सारा जो दुनिया है ना आपस में सिमट गया, छोटा हो गया और आपका जो दायरा है ना, दूरी है ना, वो कम होता चला गया। तो यहाँ पे आधुनिक समाज है क्या, विश्व समाज है क्या, इसके बारे में पूछा जाता है, ठीक है। कुछ खास टॉपिक नहीं रहता, बट कई बार एग्जाम में आ जाता है, तो इसको लेके चल सकते हैं, ठीक है। आगे देखते हैं, इतना खास नहीं, मैं इसके लिए कोई स्टार नहीं दूंगा, बट फिर भी पढ़ सकते, स्टडी कर सकते हैं। अगला चैप्टर, चैप्टर नंबर सेवन, जहां पे हम बात करते हैं नौकरशाहीकरण के बारे में। इंपॉर्टेंट चैप्टर है भैया, इसमें से क्वेश्चन बनकर आता है। नौकरशाहीकरण के अगर बारे में बात करोगे तो यहाँ पे टॉपिक बनकर आता है कि नौकरशाही और राज्य के संबंध। अब नौकरशाही होता क्या है, तो ब्यूरोक्रेट्स को हम नौकरशाही बोलते हैं। प्रधानमंत्री सिर्फ ना रूल रेगुलेशन बना सकते हैं, ठीक है। जो एक देश है ना, देश का संसद है भवन, वो वहां से रूल रेगुलेशन को बना सकता है। रूल रेगुलेशन को लोगों तक पहुंचाना, लोगों से मनवाना, ये ब्यूरोक्रेट्स का काम होता है, नौकरशाही का काम होता है। और जिस देश की नौकरशाही जितना मजबूत होगी ना, वो देश उतना स्ट्रांग होगा और उतने अच्छे तरीके से वर्क करेगा, ठीक है। पाकिस्तान का आज खस्ता हालत क्यों है, तो उसका जो ब्यूरोक्रेट्स है ना, जो नौकरशाही व्यवस्था है, वो बहुत ज्यादा बेकार हो चुकी है, ठीक है, जिसके कारण से सारा कुछ खराब हो रहा है। अगर नौकरशाही व्यवस्था आपकी अच्छी हो ना, टाइट हो ना, तो बाकी चीजें भी टाइट रहती हैं, ठीक है। अब नौकरशाही व्यवस्था और राज्य के बीच में संबंध किस प्रकार का, इसके बारे में क्वेश्चन आता है, इंपॉर्टेंट रहता है। और नौकरशाही जो भी व्यवस्था है वो ब्रिटेन के अनुसार किस प्रकार का है, फ्रांस के अनुसार किस प्रकार का है और सोवियत रूस के अनुसार किस प्रकार का है। मतलब इनकी इनके कंट्री में, जैसे ब्रिटेन के अंदर में नौकरशाही व्यवस्था किस प्रकार की थी, फ्रांस के अंदर में किस प्रकार की थी और सोवियत रूस के अंदर में किस प्रकार की थी, ये टॉपिक भी इंपॉर्टेंट रहता है, तो आप इसको भी स्टडी कीजिएगा। साथ ही साथ यहाँ पे कई बार ये भी पूछा जाता है क्वेश्चन कि जैसे नॉर्मली तो क्वेश्चन यही बनकर आता है कि ब्रिटेन, रूस और फ्रांस, सोवियत के अंदर में नौकरशाही व्यवस्था किस प्रकार की थी, इस तरह से बनकर क्वेश्चन आ जाता है। किसी भी एक कंट्री के बारे में पूछा जाता है या फिर डायरेक्टली नौकरशाही और राज्य के संबंध के बारे में पूछा जाता है। एक क्वेश्चन ये भी बनकर आता है कि नौकरशाही ट्रेड यूनियन के बारे में, नौकरशाही और ट्रेड यूनियन का आपस में किस प्रकार का संबंध है, किस प्रकार का रिलेशन है, किस प्रकार का इंपैक्ट रहता है दोनों का, इसके बारे में भी क्वेश्चन बनकर आता है, ठीक है। तो ये टॉपिक इंपॉर्टेंट रहने रहने वाला है। इस वाले चैप्टर के अंदर में आपको जो पहला वाला टॉपिक है ना उसको स्टडी करना है, सेकंड वाले टॉपिक को भी साथ में लेकर चलना है, क्योंकि दोनों में से एक ना एक टॉपिक आपके एग्जाम में बनकर आता है, तो इसको आप स्टार मार्क कर सकते हो। अगले चैप्टर की ओर बढ़ते हैं, चैप्टर नंबर एट, जहां पे हम बात करते हैं लोकतांत्रिक राजनीति के बारे में। अब लोकतांत्रिक राजनीतिक होता क्या है, तो लोकतांत्रिक राजनीति के अंदर में हम लोकतंत्र की लोकतांत्रिकरण के बारे में हम बात करते हैं, ठीक है, लोकतंत्र की चुनौतियों के बारे में बात करके बात करते हैं। अब इस चैप्टर के अंदर में ये टॉपिक इंपॉर्टेंट रहता है कि लोकतंत्र के समक्ष चुनौतियां क्या है। आज भारत के अंदर में लोकतंत्र कायम है और विश्व का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश के तौर पे भारत को जाना जाता है, जिसकी जनसंख्या भी अच्छी खासी है। चीन के अंदर में प्रॉपर एक लोकतंत्र जैसी कुछ है नहीं, चीन के अंदर में कौन सांस ले रहा है कौन नहीं ले रहा है किसी को बाहर में नहीं पता, पर भारत के अंदर में ना कोई फाट भी कर रहा है ना तो भी पूरी दुनिया को पता होता है कि ये चीज हुआ, ठीक है। तो नॉर्मली अब ये ये चीज रहता है, तो लोकतंत्र है, इसको मतलब लोकतंत्र बोलते हैं, सिंपल सी बात, जहां पे सब कुछ ओपन है, कोई पर्दे के पीछे नहीं होता चीजें, सब कुछ ओपन है, आप कुछ भी बोल सकते हो, आपके पास अधिकार है। तो यहाँ पे क्वेश्चन बनकर आता है कि लोकतंत्र के समक्ष चुनौतियां क्या है, कौन कौन से चैलेंजेस होते हैं जिसको हमें फेस करना पड़ता है। अब यहाँ पे क्वेश्चन ये बनकर आता है, क्या हमारे पड़ोसी देश पाकिस्तान में लोकतंत्र है? आपको क्या लगता है, आपकी थिंकिंग क्या है? और नहीं है तो उनको क्या चीज, एक ऐसी कौन सी चीज आपके हिसाब से सुधार करनी चाहिए जिससे लोकतंत्र कायम हो सकता है? आप कमेंट करके बताइए, देखते हैं कितने स्टूडेंट्स का क्या व्यू है। और ये क्वेश्चन पीछे पूछे जाने का ना एक रीजन ये है कि इसके बाद एमए आपका खत्म होगा, तो एमए के बाद बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे होंगे जो net की तैयारी करेंगे, प्रोफेसर के लिए जाएंगे, पीएचडी के लिए जाएंगे। तो इस तरह के जो क्वेश्चंस होते हैं ना बहुत ही ज़्यादा लॉजिक बेस होते हैं, आपके आंसर डिपेंड करते हैं कि आपकी जो मतलब जो आपकी जो पूरा स्टेज क्या है, आप किस किस लेवल के स्टूडेंट हो, ये डिफाइन करता है। तो देखते हैं कितने स्टूडेंट को इस आंसर में इंटरेस्ट है कि पाकिस्तान के अंदर में लोकतंत्र है या नहीं है, और नहीं है तो ऐसा कौन सी एक चीज को चेंज करने से लोकतंत्र कायम हो सकता है। अपना आंसर देना आपको, कोई गूगल नहीं, कोई कुछ नहीं, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं, अगला चैप्टर आता है हमारा आधुनिक राज्य और जन कल्याण के बारे में। आधुनिक राज्य है क्या, जन कल्याण है क्या, इसके बारे में हम बात करते हैं, ठीक है। अब देखो एक यहाँ पे वाला मैंने ऊपर वाले का बताना भूल गया। लोकतंत्र के समक्ष अगर हम चुनौतियों के बारे में बात करते हैं तो किस तरह की चुनौतियों के बारे में बात करते हैं। देखो भारत के अंदर में हम बात करें तो भारत के अंदर में बहुत सारे लोग जाति व्यवस्था में बटे हुए हैं, ठीक है, विविधताओं के अंदर में बटा हुआ है। कोई बिहारी है, कोई बंगाली है, कोई यूपी का है, कोई मराठी है, अलग अलग विविधताओं के अंदर में। जो भी गवर्नमेंट पॉलिसी बनाती है ना, तो हमें उस डाइवर्सिटी को मद्देनजर देखकर बनाना पड़ता है, ठीक है। तो डाइवर्सिटी का हमें ध्यान रखना होता है। अब कोई व्यक्ति, जैसे हमारा छठ पूजा आ रहा है, मैं बिहार से बिलोंग करता हूँ, छठ पूजा आ रहा है, तो अगर मान लो गवर्नमेंट मेरे हिसाब से, मेरे मद्देनजर अगर कोई पॉलिसी बनाई, तो बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो इस त्यौहार को नहीं मानते, नहीं करते, ठीक है, तो उनको उस चीज से आहत पहुंचेगा। तो गवर्नमेंट की जब पॉलिसी बनाई जाती है ना, तो वो डाइवर्सिटी को मद्देनजर देखकर बनाई जाती है कि सभी लोगों को कवर कर सके, सभी लोगों का वो ध्यान रख सके। तो ये एक लोकतंत्र के अंदर में सबसे बड़ी चुनौती के तौर पर उभर कर आता है। साथ साथ में लिंग भेद जैसी चुनौतियां, लिंग भेद क्या होता है भैया, ये तो आदमियों के लिए और औरतों के लिए, तो दोनों को बराबर लेकर चलना, ठीक है। भूमंडलीकरण, ग्लोबलाइजेशन जैसी जो प्रॉब्लम्स होती है ना, ठीक है, जैसे गुलाम बन गया, ईस्ट इंडिया कंपनी का हम बन गए थे, तो भूमंडलीकरण क्या है, किस तरह से उसको हम उसको कंट्रोल कर सकते हैं, भूमंडलीकरण का इंपैक्ट हमारे लोगों पे, हमारे कल्चर पे किस तरह से पड़ रहा है, इसका भी एक रीजन रहता है लोकतंत्र के समक्ष चुनौतियों का। तो कुछ ये एग्जाम्पल मैं आपको दे रहा हूँ, बाकी आप इसके अंदर में जब इस बुक को पढ़ोगे, टॉपिक को पढ़ोगे, तो आपको बहुत सारी चीजें समझ में आ जाएंगी, ठीक है, समझ में आता है। चैप्टर नंबर नाइन की ओर बढ़ते हैं, जहाँ पे हम बात करते हैं आधुनिक राज्य और जन कल्याण के बारे में। अब यहाँ पे एक टॉपिक बनकर आता है लोक कल्याणकारी राज्य का सिद्धांत जापान और इंग्लैंड के अनुसार। अब लोक कल्याणकारी राज्य होता क्या है, तो वेलफेयर सोसाइटीज आपने सुना होगा, ठीक है, वेलफेयर सोसाइटीज, वेलफेयर स्टेट्स, ठीक है। तो यहाँ पे लोगों के कल्याण के लिए कार्य करने वाले राज्य को हम लोक कल्याणकारी राज्य बोलते हैं। ऐसे राज्य जो लोगों के भलाई के लिए कार्य कर रहे हैं, लोगों के कल्याण के लिए कार्य कर रहे हैं। कल्याण का मतलब समझ में आता है ना, इजी, कोई दिक्कत तो है नहीं, कल्याण के लिए कार्य कर रहे हैं तो उसको हम लोक कल्याणकारी राज्य कहते हैं। तो जापान के अनुसार क्या थिंकिंग है, क्या मानना है उनका, साथ ही साथ इंग्लैंड के अनुसार क्या मानना है, तो दोनों को आपको पढ़ के चलना है। कई बार जापान से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाता है या फिर इंग्लैंड से रिलेटेड पूछा जाता है, और जरूरी नहीं है कि आपके क्वेश्चन में जापान और इंग्लैंड आए। नॉर्मली कई बार तो क्वेश्चन मैंने ये देखा है कि डायरेक्टली पूछा जाता है कि भैया लोक कल्याणकारी है क्या, इसके बारे में बताइए। तो चैप्टर नंबर एट का जो ये टॉपिक था ये भी इंपॉर्टेंट है, और चैप्टर नंबर नाइन का ये वाला टॉपिक है ये भी इंपॉर्टेंट है, तो आप इन दोनों टॉपिक को मार्क करके आगे बढ़ सकते हो। चैप्टर नंबर टेन की ओर बढ़ते हैं। चैप्टर नंबर टेन में हम बात करेंगे राष्ट्रवाद के बारे में। राष्ट्रवाद है क्या, ठीक है, राष्ट्रवाद की विचारधारा होती क्या है। तो सिंपल सा एक लाइन में मतलब क्या है कि जब हम अपने राष्ट्र को ना महत्व देते हैं, राष्ट्र के लिए, अपने देश के लिए जब इंपॉर्टेंस देते हैं ना कि ये मेरा देश है, सबसे ऊपर सर्वोपरि अपने देश को रखते हैं ना, तो उसको हम राष्ट्रवाद कहते हैं, ठीक है। जब इजराइल के लोग ना आज पूरे विश्व में जहां भी है ना, सब इजराइल के अंदर में जा रहे हैं, ये अपने युद्ध में पार्टिसिपेट कर रहे हैं। रीजन क्या है? तो रीजन सिंपल सा एक वर्ड में सिंपल सा आंसर ये है कि उनके अंदर में राष्ट्रवाद की भावना है, जिसके कारण से वो वहां जा रहे हैं। अगर कोई भी व्यक्ति किसी भी जगह, भले ही वो उतना ताकतवर नहीं है, वो लड़ नहीं सकता है किसी से, पर अगर उसके देश के खिलाफ बोला जा रहा है ना, तो वहां पे वो मुंह खोल रहा है, वहां पे बोल रहा है, वहां पे खड़ा हो रहा है, स्टैंड ले रहा है अपने देश के लिए कि मेरा देश सही कर रहा है, ठीक है। तो रीजन क्या है? तो एक ही सिंपल सा आंसर है, राष्ट्रवाद। अगर इसराइल के लोगों के अंदर में राष्ट्रवाद नहीं होता ना, तो कब का वो देश खत्म हो चुका होता, या वो देश कोई था भी इसराइल, ये आपको याद भी नहीं रहता, मैप में कहीं दिखता भी नहीं, ऐसे भी नहीं दिखता है और दिखता भी नहीं। आज इसराइल सभी देशों से लड़ पा रहा है, सभी देशों के सामने डटकर खड़ा है और बड़े बड़े देशों को उसने झुका के रखा है। तो इसका रीजन सिंपल सा एक ही है, राष्ट्रवाद, ठीक है। समझ में आता है? आगे बढ़ते हैं चैप्टर नंबर 11 की ओर। इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये वाला, इसको भी मार्क करना है। राष्ट्रवाद होता क्या है, कई बार पूछा जाता है एग्जाम में, तो इसको भी आपको लेके चलना है। चैप्टर नंबर 11 की ओर बढ़ते हैं। चैप्टर नंबर 11 के अंदर में हम बात करते हैं वाणिज्यिक पूंजीवाद के बारे में। वाणिज्यिक पूंजीवाद है क्या? तो वाणिज्यिक पूंजीवाद के अंदर में ना दो टॉपिक आते हैं। पहला तो मतलब नॉर्मली इसके दो तीन चैप्टर आते हैं एक ही जैसे आगे पीछे, तो सारे टॉपिक इंपॉर्टेंट और चैप्टर के नाम पर ही यहाँ पे टॉपिक आपको देखने के लिए मिल जाता है। वाणिज्यिक पूंजीवाद के अंदर में आपको वाणिज्यिक पूंजीवाद का ही टॉपिक मिलता है पढ़ने के लिए, ठीक है। ये वाला टॉपिक को भी आप मार्क कर सकते हो। वाणिज्यिक पूंजीवाद है क्या? जहां पे ना वाणिज्यिक जो जो वाणिज्यिक मतलब क्या, इंडस्ट्रीज जो होते हैं, जहाँ पे कमर्शियल साइट्स जो होते हैं, जहाँ पे पूंजी लग रही है, ठीक है, फैक्ट्रीज लग रही हैं, तो जो मतलब इस तरह का औद्योगिकरण का जो क्षेत्र होता है ना, इसके अंदर में वाणिज्यिक तौर पे किस प्रकार से विकास कर रहा है पूंजीवाद की विचारधारा, कैसे ग्रो कर रही है, इसके बारे में हम बात करते हैं। चैप्टर नंबर ट्वेल्व जहाँ पे हम पूंजीवादी औद्योगिकरण के बारे में बात करते हैं, इंडस्ट्रीज के बारे में बात करते हैं, ठीक है। समाजवादी औद्योगिकरण कहाँ पे, जहाँ पे समाज के लोगों को लेकर चलने की बात की जाती है कि सभी वर्गों को समान अधिकार दिया जाए, समान तरीके से चला जाए, तो सामाजिक समाजवादी औद्योगिकरण है क्या, इसके बारे में डिस्कस किया जाता है, ठीक है। तो ये तीन चैप्टर हैं आपके, ये जो तीनों चैप्टर है, तीनों चैप्टर इंपॉर्टेंट है और तीनों चैप्टर में से एक ना एक टॉपिक बनकर आता है, तो इन तीनों चैप्टर को आपको स्टडी करके चलना है, ठीक है। समझ में आता है। चैप्टर नंबर 14 की ओर बढ़ते हैं। चैप्टर नंबर 14 के अंदर में हम बात करते हैं अल्प विकास के बारे में। अल्प विकास होता क्या है? तो एक तरीके से अधूरा विकास, अल्प मतलब क्या होता है, अधूरा विकास, अधूरा विकास, ठीक है, अनडेवलपमेंट कहते हैं, अल्प अल्प विकसित कहते हैं कई बार कि भारत क्या है तो अल्प विकसित कंट्री है या विकासशील कंट्री है, ऐसा करके मतलब बोला जाता है। तो ऐसे तो विकासशील के कैटेगरी में आता है भारत, और अल्प विकसित कंट्री ऐसे होते हैं जो अधूरा विकास किए, जो पूरी तरह से विकसित नहीं हो पाए, ठीक है, तो अल्प विकसित कंट्री। तो अल्प विकसित अर्थव्यवस्था होता है क्या, तो अधूरा विकसित अर्थव्यवस्था के बारे में हम यहाँ पे बात करते हैं। यही टॉपिक आपका यहाँ पे इंपॉर्टेंट रहता है, ठीक है। तो ऐसा तो कुछ खास यहाँ पे मैंने कभी देखा नहीं है पीछे एग्जाम के अंदर में, बट फिर भी आपको स्टडी करके चलना है। कई बार टिप्पणी के अंदर में क्वेश्चन बनकर आ जाता है। चैप्टर नंबर 15 जहां पे हम बात करते हैं विजय और अधिग्रहण के बारे में। विजय और अधिग्रहण होता क्या है?
तो जीतना, अधिग्रहण मतलब कब्जा करना। तो यहाँ पे सबसे मेन टॉपिक बनकर आता है इस चैप्टर के अंदर में जनसंख्या की परिवर्तन और यूरोपीय रणनीति को, रणनीतियों के बारे में, ठीक है, कि जनसंख्या परिवर्तन को लेकर यूरोप के अंदर में किस प्रकार की रणनीति है, किस प्रकार की चीजें हैं, इसके बारे में यहाँ पे बात की जाती है, ठीक है। तो ये टॉपिक यहाँ पे इंपॉर्टेंट रहता है। अगला चैप्टर आता है आपका चैप्टर नंबर 16, जहां पे हम बात करते हैं प्रवासन और अवशासन के बारे में। तो यहाँ पे आधुनिक काल में प्रवासन के बारे में हम बात करते हैं। प्रवासन मतलब होता क्या है, जैसे आपने लोगों को देखा होगा विस्थापित होते हैं, एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं। तो आधुनिक काल के अंदर में प्रवासन मतलब क्या, अब देखो मैं बिहार से आगे दिल्ली में हम घर बना के रह रहे हैं, इसका सिंपल सा रीजन क्या है, तो अच्छा एजुकेशन, अच्छा इनकम, ठीक है, अच्छा काम, जिसके कारण से अच्छा मतलब एक लाइफ ऑफ स्टैंडर्ड जो हमें मिल सके, इसके कारण से हम बिहार से दिल्ली आकर बस गए। और आप में से बहुत सारे व्यूअर्स ऐसे होंगे या जो मेरे घर के आसपास में दिल्ली में रहते ना, दिल्ली में रहने वाले 70% लोग ऐसे हैं जो दूसरी जगह से आकर बसे हुए हैं, कहीं और उनका घर था, मेन लैंड उनका कहीं और था, मदर लैंड कहीं और था, पर वो आकर यहाँ पे बसे हुए हैं, ठीक है, जहाँ पे उनका जन्म हुआ, जन्म स्थान कुछ और है, यहाँ पे आके कमा रहे खा रहे। तो जस्ट बिकॉज ऑफ अच्छे एजुकेशन के लिए, अपने बच्चों के भविष्य के लिए और अच्छी जिंदगी के लिए, अपने लिविंग स्टैंडर्ड को उठाने के लिए यहाँ पर आकर बसे हुए हैं। तो प्रवासन हुआ किस प्रकार के, तो किस तरीके से लोग एक जगह से दूसरी जगह विस्थापित हुए, इसके बारे में यहाँ पे हम बात करते हैं। आधुनिक काल में इसका क्या महत्व बनकर आता है, इसके बारे में यहाँ पर डिस्कस करते हैं। तो ये वाला टॉपिक इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये वाला टॉपिक इंपॉर्टेंट यहाँ पे रहता है। चैप्टर नंबर 17 साम्राज्यवाद के बारे में बात करते हैं। साम्राज्यवाद है क्या, ठीक है, साम्राज्यवाद का मतलब सिंपल सा होता है सीमा का विस्तार करना, ठीक है। साम्राज्यवाद का मतलब क्या, सीमा का विस्तार करना, ठीक है। किसी का जो बाउंड्री है ना, हमारा मान लो भारत की बाउंड्री ये है, कल हमने ना बगल वाले लाहौर पे कब्जा कर लिया, इस साइड से लाहौर को कब्जा कर सकते हैं, इस साइड से आपका बांग्लादेश के, ठीक है, ढाका को कब्जा कर सकते हैं। मान लो हमने कब्जा कर लिया, ऐसा तो हमारे बस का है नहीं कि हम कब्जा करें, क्योंकि भारत जो है, भारत की सोच है ना विश्व के अंदर में सभी देशों से सबसे अलग मानी जाती है, ठीक है। अगर कोई भारत की जमीन भी छीन रहा है ना तो भारत दो सेकंड के लिए कुछ नहीं बोलता, ठीक है। पर अभी आज का भारत बदल रहा है, भारत बदल रहा है, डीडी न्यूज़ पे देखोगे ना तो वहाँ पे रोज थीम चलता है भारत बदल रहा है, तो भारत बदल रहा है, अगर आज कोई छीनेगा ना तो हम उसके लिए खड़े हो सकते हैं। तो अगर मान के चलते हैं कि हमने लाहौर ले लिया, तो जो हमारी भारत की बाउंड्री ना पहले भैया इधर तक रहती थी, अब उठकर इधर आ गई, तो उठ के आ गई ना, तो जो सीमा का विस्तार होना ना, ये इसी को हम साम्राज्यवाद बोलते हैं, ठीक है। तो इसके अंदर में दो टॉपिक बनकर आते हैं कि साम्राज्यवाद की विभिन्न सैद्धांतिक व्याख्या, अलग अलग इतिहासकारों के द्वारा अलग अलग मत क्या है साम्राज्यवाद को लेकर, किसका क्या मानना है, इसके बारे में आपको पूछा जाता है क्वेश्चन। कई बार सिंपल सा क्वेश्चन बनकर आ जाता है कि साम्राज्यवाद का महत्व है क्या, साम्राज्यवाद कहते किसे हैं, साम्राज्यवाद का अर्थ होता क्या है, साम्राज्यवाद की विवेचना कीजिए, आलोचना कीजिए, ये क्वेश्चन बनकर आता है। तो ये वाला चैप्टर भी आपका इंपॉर्टेंट रहने वाला है, ठीक है।
चैप्टर नंबर 17 समझ में आता है। चैप्टर नंबर 18 के बारे में बात करें तो यहाँ पे हम बात करते हैं उपनिवेशवाद के बारे में। अब यहाँ पे उपनिवेशवाद होता क्या भैया, उपनिवेशवाद कहते किसे हैं? तो उपनिवेशवाद का मतलब क्या होता है, अर्थव्यवस्था के अंदर में हस्तक्षेप करना। देखो उप मतलब क्या, किसी के ऊपर, निवेश मतलब क्या, इन्वेस्टमेंट करना, ठीक है। आपने किसी के ऊपर में अपना निवेश किया, अपना अधिकार कायम किया। निवेश मतलब हर बार नहीं होता कि शेयर मार्केट में आपने पैसे लगा दिए भैया बढ़ रहा है बहुत ज्यादा, प्रॉफिट हो रहा है, सेंसेक्स और निफ्टी जा रहा है, ऐसा नहीं भैया। निवेश का मतलब ये नहीं हर बार, ठीक है। निवेश का मतलब क्या है कि किसी के ऊपर, उपनिवेश का मतलब क्या, किसी के ऊपर अपना अधिकार कायम करना, ठीक है, उसके अर्थव्यवस्था के अंदर में हस्तक्षेप करना, उसके जो रूल रेगुलेशन तरीके हैं, अर्थव्यवस्था है, वे व्यवहार है, उसको अपने कंट्रोल में ले लेना, उसी को हम उपनिवेशवाद कहते हैं। अब यहाँ पे क्वेश्चन ये भी बनकर आता है कि साम्राज्यवाद और उपनिवेशवाद के अंदर में डिफरेंस क्या है, अंतर क्या है भैया, दोनों के अंदर में कुछ डिफरेंस है क्या, कुछ समानता है, कुछ डिफरेंस है, क्या है? तो साम्राज्यवाद के अंदर में हम सीमाओं का विस्तार करते हैं, लड़के झगड़ के जो सीमा की बाउंड्री थी ना, यहां तक थी भैया भारत की, उसको हमने बढ़ाकर इधर तक कर दी, जो इतना बढ़ाना इसको हम सीमा का विस्तार कहते हैं, साम्राज्यवाद कहते हैं। आज के समय में दो देश, तीन देश कह सकते हो, सबसे बड़ी, सबसे बुरी तरह से सीमा का विस्तार कर रहे हैं। सबसे नंबर वन पे और सबसे बड़ा आता है चाइना। अगर आप चीन की नीति देखोगे ना, कई सारे डॉक्यूमेंट्स लीक होते रहते हैं, ठीक है। कुछ समय पहले मैं एक न्यूज़ सुन रहा था जिसमें 2025 तक का वो टारगेट बता रहे थे कि 2025 2030 के अंदर में हम ये युद्ध लड़ने वाले हैं, ठीक है, इसको कब्जा लेंगे, भारत की जमीन को ले लेंगे, सिक्किम को हथिया लेंगे, कर लेंगे। तो अलग अलग तरीके से वो सीमा विस्तार किस तरह से कर रहा है। दूसरा रूस, रूस यूक्रेन की जमीन हड़पना चाहता है, तो किस तरीके से क्या रीजन है हड़पने के, वो आपको पता ही है, क्योंकि युद्ध चल रहा है दोनों के बीच में। तीसरा आपका इसराइल आ जाता है। आज के अगर हम कॉन्फ्लिक्ट को देखें न्यूट्रल होकर, तो इसराइल का भी आपको मोटिव समझ में आएगा कि किस तरीके से जमीन हड़पने की कोशिश कर रहा है। भले ही मैं इसराइल का सपोर्टर हूं, बट फिर भी एक सेकंड के लिए अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं वो जमीन हड़पने की कोशिश की जा रही है, भले ही किसी की गलती हो, वो दो सेकंड के लिए अगर हटा दिया जाए तो ठीक है। आगे बढ़ते हैं। आगे मैं बात करूं तो यहाँ पे विउपनिवेशीकरण, ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है। विउपनिवेशीकरण होता क्या है भैया? तो उपनिवेशीकरण का उल्टा, ठीक है। उपनिवेशीकरण मतलब क्या होता है कि किसी के ऊपर अपना अधिकार कायम करना, उसको आगे बढ़ाना, जो जी हुआ, ठीक है। विउपनिवेशीकरण उल्टा हो गया एक तरह से ना, मतलब राष्ट्रवाद की विचारधाराओं के द्वारा में, जो राष्ट्रवादी विचारक थे ना, उनके द्वारा में विउपनिवेशीकरण की विचारधारा को प्रचलित किया गया, जहां पे उपनिवेशीकरण को अपोज किया गया, उसको बढ़ने से रोकने के लिए यहाँ पे विउपनिवेशीकरण की विचारधारा को इंट्रोड्यूस किया गया। इसका अगर देखोगे तो 1932 के अंदर में जर्मन के विद्वान थे, ठीक है, जिसको जूलियस जूलियस करके उनका सरनेम आता था, जूलियस करके। 1932 के अंदर में जर्मन विद्वान जूलियस करके थे, उन्होंने इस विचारधारा को इंट्रोड्यूस किया था लोगों के सामने में, जिसमें हम विउपनिवेशीकरण के बारे में हम बात करते हैं, ठीक है, समझ में आता है। चैप्टर नंबर 20, जहां पे हम बात करते हैं राष्ट्र राज्य व्यवस्था के बारे में। एक राष्ट्र की राज्य व्यवस्था किस प्रकार की है, राष्ट्र राज्य व्यवस्था के अंदर में आता क्या है। तो यहाँ पे राष्ट्र राज्य व्यवस्था के अंदर में जब भी आप बात करोगे ना, तो यहाँ पे चार टॉपिक को हम कवर करके चलते हैं।
पहला टॉपिक आपका आता है क्षेत्रीय विविधताओं के बारे में, क्षेत्रीय विविधताओं के बारे में, ठीक है, यहाँ पे क्षेत्रीय विविधताओं के बारे में। दूसरा टॉपिक आपका आता है आर्थिक विस्तार के बारे में, ठीक है। क्षेत्रीय विविधता मतलब क्या, जो स्टेट को लेकर डाइवर्सिटी है ना, क्षेत्रों को लेकर डाइवर्सिटी, एरिया को लेकर डाइवर्सिटी, उसके बारे में बात करते हैं। आर्थिक विस्तार के बारे में, किस तरह से आर्थिक तौर पर हम विस्तार करने, विकास कर रहे हैं, इसके बारे में हम बात करते हैं। साम्राज्यवाद के बारे में हम बात करते हैं, राष्ट्र राज्य व्यवस्था के अंदर में साम्राज्यवाद को भी हम यहाँ पे काउंट करके चलते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे हम अंतर्राष्ट्रीय संबंधों के बारे में, जो International Relationship होते हैं बाहरी देशों के साथ में, उसका क्या रोल है राष्ट्रीय राज्य व्यवस्था के अंदर में, उसके बारे में हम बात करते हैं। देखो भारत आज के समय में जिस स्टेज पे खड़ा है ना, भले ही आप मोदी जी को मानो ना मानो, बीजेपी गवर्नमेंट को मानो ना मानो मानो चौदह से लेके जो अभी तक का 2023 का जो पूरा सफर है ना, ठीक है, 24 तक का मान लो, 10 सालों का जो पूरा सफर है ना बीजेपी गवर्नमेंट का, इंडियन गवर्नमेंट का, उसने इतना बड़ा इंपैक्ट डाला है पूरे वर्ल्ड के ऊपर में। अगर बीजेपी मतलब इंडियन बोलते, भारत सरकार जो बोल दे ना, रात तो रात दिन तो दिन, इस तरह के हालात हो गए हैं, ठीक है। जैसे यूक्रेन और रसिया का वॉर चल रहा था ना, रसिया के ऊपर में जितने सैंक्शन लगे थे, ठीक है, अगर बीजेपी गवर्नमेंट नहीं होती सत्ता में, या फिर जो इंपैक्ट है भारत का आज नहीं होता विश्व के अंदर में, तो शायद ना भारत के अंदर में भुखमरी सी भुखमरी का माहौल होता। इसका सबसे बड़ा रीजन क्या था कि हमें भी बाकी देशों की तरह ना रशियन ऑयल्स को, ठीक है, डिनाई करना पड़ता खरीदने से, ठीक है, हमें भी दूसरे देशों की ओर जाना पड़ता। पहले हम कभी भी दूसरे देशों को अनाज सप्लाई नहीं करते थे, हम अनाज नहीं बेचते थे, पर आज भारत इतना सक्षम है कि हम अनाज बेच रहे हैं। सब देश जब डूब रहे हैं ना, सब देशों के अंदर में जब इन्फ्लेशन चल रहा है ना, तो भारत का विकास दर इतनी तेजी से भाग रहा है कि कुछ कहने की बात नहीं, कोई पीछे है नहीं हमारे खड़ा जो पीछे बोल सके भैया तेरे साथ ही साथ भाग रहे हैं, ऐसा कोई है नहीं। अब मैं तारीफ क्या करूँ, आपको खुद पता है, अगर आप स्टूडेंट हो, MA History की पढ़ रहे हो, तो आप खुद न्यूज़ देखते होगे, समझते होगे कि क्या है। और हिस्ट्री के अंदर में सबसे अच्छी चीज़ क्या होती है ना, हमें हिस्ट्री लर्निंग देती है कि आज जो चीजें पीछे हो चुकी है ना, सीख देती है कि जो पीछे हुआ है ना वो आप आगे ना करो, और हमेशा हम उसको कंपेयर करते हैं आगे में क्या होने वाला है, दूरदर्शी एक आइडियोलॉजी के साथ में, पीछे का क्या इंपैक्ट था, आगे का क्या था, तो आप उसको देखोगे पढ़ोगे तो आपको खुद ही समझ में आएगा, ठीक है, समझ में आता है। आगे बढ़ते हैं चैप्टर नंबर 21 के अंदर में। देखो चैप्टर नंबर 20 के अंदर में दो टॉपिक आते थे, राष्ट्र राज्य व्यवस्था का लेकर आता था, दूसरा टॉपिक यहाँ पर रहता है जर्मनी और इटली के एकीकरण के बारे में। जर्मनी और इटली का एकीकरण किस प्रकार से हुआ, इसके अंदर में राष्ट्र राज्य व्यवस्था किस प्रकार से रोल प्ले करता है, इसके बारे में आप बात करोगे, ठीक है। तो इस वाले चैप्टर के अंदर में जो आपका पहला टॉपिक था ना, जिसके अंदर हम चार चीजों को कवर करते हैं, क्षेत्रीय, आर्थिक और साम्राज्यवाद और अंतर्राष्ट्रीय संबंध, इन चार चीजों को कवर करते हैं। तो इनके आधार पर यहाँ पे क्वेश्चन बनकर आ जाता है। कई बार क्वेश्चन ये बनकर आ जाएगा कि राज्य, राष्ट्र राज्य व्यवस्था का क्षेत्रीय, जो क्षेत्रीय विस्तार था ना, या क्षेत्रीय विविधताएं थे उसके बारे में बताइए, आर्थिक विस्तार को बताइए, अंतर्राष्ट्रीय संबंधों को बताइए, या फिर साम्राज्यवाद को बताइए। तो इस तरीके से चारों में से कोई भी टॉपिक बनकर आ सकता है, चारों के हिसाब से आपको स्टडी करके चलना है, ठीक है, समझ में आता है।
अगले चैप्टर की ओर बढ़ते हैं, चैप्टर नंबर 21, जहां पे हम बात करते हैं बीसवीं सदी की राजनीतिक प्रतिबंधताओं के बारे में। ठीक है, प्रतिद्वंदताओं के बारे में मतलब क्या, कंपटीशन किस प्रकार के भैया। तो आपने शीत युद्ध के बारे में सुना, शीत युद्ध का टाइम पीरियड क्या है, कब से कब तक चला शीत युद्ध, देखते कितने स्टूडेंट को पता है, कमेंट करके बताएं। शीत युद्ध है क्या, इंपॉर्टेंट टॉपिक। गुटनिरपेक्ष आंदोलन है क्या, इंपॉर्टेंट टॉपिक। गुटनिरपेक्ष आंदोलन जिसमें प्रमुख तौर पे भारत भी शामिल था, पांच देशों के सहयोग से गुटनिरपेक्ष आंदोलन का निर्माण किया गया। ठीक है, इसका मेन रीजन क्या था कि भारत अपने आप को स्वतंत्र रखना चाहता था और भारत जैसे जो नौ स्वतंत्र देश थे, नौ मतलब यहाँ पे नौ की बात नहीं कर रहा, नए स्वतंत्र देश जो तुरंत हाल ही फिलहाल में पैदा हुए थे, स्वतंत्र हुए थे, आजाद हुए थे, तो वो अपने आप को कभी किसी देश का गुलाम नहीं बनाना चाहते थे, जिसके कारण से गुटनिरपेक्ष आंदोलन का निर्माण किया गया, जिसका मेन मोटिव ये था कि किसी भी एक धड़ को सपोर्ट ना करके अपने आप को न्यूट्रल रखकर, ठीक है, शांति की बात करना, ठीक है, विश्व के अंदर में शांति कायम करने की बात करना, हथियारों की होड़ को छोड़ना और आज़ादी की मांग को कायम रखना, विकास करना, लोगों के कल्याण के लिए बात करना, ठीक है, इन सब चीज़ों के बारे में बात करने लगा था। ठीक है, यहाँ पे क्वेश्चन ऑफ द वीडियो तो मैं बहुत सारे पूछ सकता हूँ आपसे, देखते हैं कितने लोगों को पता है। तो शीत युद्ध कब हुआ था ये भी बताइए, और गुटनिरपेक्ष आंदोलन के अंदर में जो मीटिंग हुई थी, पहली मीटिंग हुई थी कहाँ पर हुई थी, ठीक है, ये भी आप कमेंट करके बताइए। यहाँ पे क्वेश्चन तो गुटनिरपेक्ष आंदोलन से पचास बनते हैं, बट कोई नहीं, आप देखते हैं कितने स्टूडेंट को इनका आंसर पता है, ये बताइए। देखिए, वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले मैं सभी स्टूडेंट से एक रिक्वेस्ट भी करूंगा, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब जरूर कर लें। The E nub के ऊपर में MA History से रिलेटेड आपको सारी वीडियोस मिलने वाली हैं, और अभी तक मैंने MHI-01 और MHI-02 की दोनों की वीडियो डाल दी डाल चुका हूँ। MHI-01 की तो ऑलरेडी डल चुका है और ये थोड़ी देर में ये भी डाल दूंगा मैं वीडियो खत्म होते ही। साथ ही साथ MHI-04, MHI-05, बाकी जितने भी बुक है आपके, चाहे सेकंड ईयर के हों चाहे फर्स्ट ईयर के हों, कुछ दिन के अंदर में सारे वीडियोस अपलोड हो जाएंगे। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, और भी इंपॉर्टेंट जो वीडियोस होंगे ना टाइम टू टाइम आपको मिलने वाला है, तो वीडियो को सब्सक्राइब करना जरूर देखें। मतलब चाहे वीडियो के नीचे में आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर में लिंक मिल जाएगा, जहां से आप डायरेक्टली गूगल ब्लॉगर पे जाकर MA History के नोट्स को भी स्टडी कर सकते हैं। तो इसलिए वीडियो को जरूर सब्सक्राइब करें, जिससे आपको आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन भी टाइम से मिल सके। ठीक है, बढ़ते हैं अगले चैप्टर की ओर। चैप्टर नंबर 22 के अंदर में हम बात करते हैं, ठीक है, एक ध्रुवीय विश्व की विरोधी धाराओं के बारे में। एक ध्रुवीय विश्व के बारे में हम बात क्या करते हैं, देखो भारत का अगर आप देखोगे ना कॉन्सेप्ट, और उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले का जो पूरा विश्व के अंदर में कॉन्सेप्ट था, तो पूरा विश्व दो धड़ों में बटा हुआ था। ठीक है, पूरा विश्व दो धड़ों में बटा हुआ था, जिसमें एक गुट था अमेरिका का, दूसरा गुट था सोवियत संघ का। ठीक है, तो यहाँ पे दो ध्रुवीय की विचारधारा बनकर आती है।
उसी समय पे अब क्या हुआ, जैसे सोवियत संघ का अंत होता है तो वहां पे सोवियत संघ के अंत के साथ में, ठीक है, यहाँ पे एक ध्रुविता का विचारधारा आरंभ हो जाती है। एक ध्रुविता का विचारधारा के अंदर में अमेरिका की विचारधारा की हम बात करते हैं। अब दो लोग हैं लड़ने वाले, दोनों पावरफुल हैं, एक मर गया तो एक बंदा बचा। अब एक बंदा बचा तो मतलब क्या, उसका वर्चस्व कायम हुआ। और अमेरिकी वर्चस्व क्या है, विश्व राजनीति के ऊपर में अमेरिकी वर्चस्व का क्या इंपैक्ट है, इसके बारे में हम बात करते हैं। ठीक है, तो ये दोनों टॉपिक इंपॉर्टेंट है, दोनों को आपको यहाँ पे पढ़ना है। ठीक है, समझ में आता है। आगे बढ़ते हैं चैप्टर नंबर 23, जहां पे हम बात करते हैं राजनीतिक क्रांति फ्रांस के बारे में। राजनीतिक क्रांति फ्रांस है क्या भैया, इसके अंदर में क्या चीजें आती हैं, तो इसके अंदर में हम बात करते हैं फ्रांसीसी क्रांति, आधुनिक राजनीति के बारे में। फ्रांस की क्रांति किस प्रकार से हुई, आधुनिक राजनीति के अंदर में इसका क्या महत्व है, लोगों के अधिकार के लिए फ्रांसीसी क्रांति या मानव अधिकार होता क्या है, किस तरीके से लोग अपने अधिकार की मांग करने लगे, लोगों के अंदर में जन जागृति लाने के लिए फ्रांसीसी क्रांति कितना इंपॉर्टेंट है, इसका रोल क्या था, इसके बारे में पूछा जाता है। सांस्कृतिक तौर पे और आधुनिक समाजवादी विचारधारा के तौर पे फ्रांसीसी क्रांति का क्या रोल रहा है, ये क्वेश्चन बनकर आता है। तो तीन अलग अलग तरीके से पूछा जाता है, कई बार राजनीतिक तौर पे पूछा जाता है, कई बार सांस्कृतिक तौर पे, कई बार समाजवादी विचारधारा के आधार पर पूछा जाता है। तो इनको तीनों तरीके से आपको स्टडी करके चलना है। ठीक है, समझ में आता है। आगे मैं बात करूं तो यहाँ पे अगला जो चैप्टर आता है आपका चैप्टर नंबर 24, जहां पे हम बात करते हैं राजनीतिक क्रांति के बारे में। ये वाला चैप्टर भी आपका इंपॉर्टेंट है, चैप्टर नंबर 24, जहां पे आपका रूस की क्रांति क्या है। रूस की क्रांति 1917 के अंदर में हुई, ठीक है, जिसका मेन जो कहा जाता है रूस की जो क्रांति थी, क्रांति थी किसान और मजदूरों की क्रांति थी, जहां पे हमने समाजवादी विचारधारा के बारे में बात करी कि समाजवादी विचारधारा मतलब पूरे विश्व के अंदर में कैसे लाया जा सकता है, ठीक है, मतलब पूरे रूस के अंदर में कैसे कायम किया जा सकता है, और जो निकोलस का शासन था उसको अंत कैसे किया जा सकता है, इसके बारे में डिस्कस किया गया। समाजवादी क्रांति का जो रूस में ही क्यों हुआ, ये कई बार क्वेश्चन आपके एग्जाम में बनकर आया है कि जो समाजवादी क्रांति ना सिर्फ रूस के अंदर में क्यों हुआ, भारत के अंदर में क्यों नहीं हो गया, चीन के अंदर में क्यों नहीं हो गया, नेपाल के अंदर में क्यों नहीं हो गया समाजवादी क्रांति, अमेरिका के अंदर में क्यों नहीं हुआ, चीन के अंदर में ही क्यों हुआ, तो जो या रूस के अंदर, सॉरी रूस के अंदर में क्यों हुआ, तो इसका मेन रीजन क्या था कि रूस के जो उस समय शासक थे ना, वो काफी ज्यादा क्रूर थे, ठीक है, काफी ज्यादा तानाशाह थे, जिसके बाद मतलब उसके सत्ता को अंत करने के लिए, सत्ता को पलटने के लिए लोगों के द्वारा क्रांति की गई। उस क्रांति को हम रूसी क्रांति के तौर पर जानते हैं, बोल्शेविक क्रांति के तौर पर जानते हैं, और वहां से ही ये जो क्रांति थी शुरुआत हुई रूस के अंदर में। अगर उस तरह का माहौल किसी और देश के अंदर में होता तो शायद वहां पे भी ये आपको समाजवादी क्रांति के बारे में बात करने के लिए मिलता, ठीक है। बट यहाँ पे जो उस तरह का माहौल था रूस के अंदर में, जहां पे किसानों के, मजदूरों के अधिकारों को दबाया जा रहा था, ठीक है, एक वर्ग बहुत आगे बढ़ता जा रहा था, और जो शासक था वो बहुत ज्यादा तानाशाह क्रूर के तौर पे जाना गया, जिसके कारण से रूस के अंदर में ही ये समाजवादी क्रांति स्टार्ट हुई। ठीक है, समझ में आता है। बोल्शेविक क्रांति का महत्व क्या है? बोल्शेविक क्रांति को भी रूस की क्रांति के तौर पे ही जाना जाता है, या रूसी क्रांति का विरासत क्या है, ये क्वेश्चन बनकर आता है। ये चैप्टर इंपॉर्टेंट है, आप इसको भी स्टडी करके चलोगे। चैप्टर नंबर ट्वेंटी, ट्वेंटी टू और ट्वेंटी थ्री और ट्वेंटी टू, ये ये तीनों चैप्टर भी इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे इसको लेकर आप चलोगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आगे के चैप्टर थोड़े इजी चैप्टर आने वाले हैं आपके लिए। चैप्टर नंबर 25 जहां पे हम बात करते हैं ज्ञान और क्रांति मुद्रण प्रसार सूचना के बारे में। यहाँ पे प्रिंट तकनीक का विकास किस प्रकार से हुआ, इससे रिलेटेड क्वेश्चन बनकर आता है, इंपॉर्टेंट चैप्टर रहता है। चैप्टर नंबर 26 जहां पे हम बात करते हैं तकनीकी क्रांति और संचार चिकित्सा के बारे में। बीसवीं सदी से पहले, जो बीसवीं सदी का जो टाइम पीरियड था उससे पहले और उससे जो बाद का जो पूरा टाइम पीरियड था उसके अंदर में आविष्कार, तकनीकी तौर पे आविष्कारों का विकास किस प्रकार से हुआ, ठीक है, तकनीकी आविष्कार किस प्रकार से हुआ, इसके बारे में यहाँ पे बात की जाती है। तो एक इंपॉर्टेंट चैप्टर ये वाला रहता है। चैप्टर नंबर 27 जहां पे हम बात करते हैं आधुनिक युद्ध के बारे में। आज का आधुनिक युद्ध किस प्रकार का है, जिसके अंदर में सीमित युद्ध कौन से होते हैं, सीमित युद्ध किसे कहते हैं, आधुनिक युद्ध किसे कहते हैं, संपूर्ण युद्ध किसे कहते हैं, इसके बारे में चैप्टर बनकर आता है। ये वाला जो चैप्टर है ना, इसमें से कई बार क्वेश्चन टिप्पणी बेस में 10 नंबर का बनकर आता है और कई बार क्वेश्चन 20 नंबर में बनकर आता है। तो ये वाले चैप्टर को भी आपको स्टडी करना है। सीमित युद्ध किसे कहा जाता है, आधुनिक युद्ध होता क्या है और संपूर्ण युद्ध किसे कहते हैं। अब यहाँ पे सेम संपूर्ण युद्ध के ऊपर में ही एक आपका पूरा चैप्टर आ जाता है, चैप्टर नंबर 28, जहां पे हम बात करते हैं संपूर्ण युद्ध के बारे में। संपूर्ण युद्ध किसे कहते हैं, संपूर्ण युद्ध की अवधारणा है क्या, ये एक इंपॉर्टेंट चैप्टर रहता है। गैर राजकीय हिंसा होता क्या है, गैर राजकीय हिंसा क्या, जो राज्य के फंडामेंटल या फिर कानून के हिसाब से नहीं होते। ठीक है, आपने भारत के अंदर में नक्सलवाद देखा है, माओवाद देखा है और गुरिल्ला युद्ध से वो फाइटिंग करते हैं। ठीक है, आतंकवादी घुस जाते हैं भारत कश्मीर के अंदर में, ठीक है, और वो गुरिल्ला वॉरफेयर में माहिर होते हैं, छुप छाप के हमला कर दिया, कहीं भी घुस घास के कर दिए, तो वो होता क्या, गुरिल्ला वॉरफेयर होता क्या है, गैर राजकीय हिंसा होती क्या है, इसके बारे में चैप्टर बनकर आता है। तो ये वाला चैप्टर भी आपका इंपॉर्टेंट है। जनसंख्या की विश्व इतिहास को समझने में जनसंख्या परिवर्तन, देखो मैंने लास्ट वाला जो MHI-01 करवाया था ना, उसके अंदर में मैंने बताया था कि जनसंख्या की कितना इंपॉर्टेंट है, किस तरीके से उसका रोल होता है। अगर आपके देश का इंफ्रास्ट्रक्चर जो है बहुत अच्छा है तो आपकी जो जनसंख्या बढ़ेगी, हॉस्पिटल अच्छे हैं, सुविधाएं अच्छी हैं आपके देश के अंदर में, तो वहाँ जनसंख्या बढ़ेगी। अगर आपके देश की जनसंख्या मतलब चीज़ें अच्छी नहीं है तो जनसंख्या घटेगी। पर कई बार उल्टा भी होता है, अगर आपके देश में चीज़ें अच्छी नहीं है तो भी आपकी जनसंख्या बढ़ती है, क्योंकि आपके देश के अंदर में जो जागरूकता है लोगों के अंदर में वो खराब है, लोग अनपढ़ गंवार है, बेवकूफ़ है, मूर्ख है, उसके कारण से बढ़ती है। पाकिस्तान खाने के लिए खाना नहीं है पर फिर भी उनकी जनसंख्या बहुत तेजी से बढ़ रही है। और पाकिस्तान जैसे बहुत सारे देश हैं जिनके पास कुछ नहीं है फिर भी जनसंख्या बढ़ रही है क्योंकि वो मूर्ख है। वहीं पे जो बहुत सारे देश जिनके पास बहुत कुछ है, जिनकी इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत अच्छा है, तो वहाँ पे जनसंख्या बढ़नी चाहिए, तो वहाँ पे जनसंख्या घट रही है। अब यहाँ पे जनसंख्या बढ़ भी रही है उनकी, तो किस हिसाब से देखा जाए ना, तो यहाँ पे जो लाइफ है ना, time period of time life, कि कितने समय तक वो जिंदा है, कितने स्वस्थ हैं, उसके आधार पर उनकी जनसंख्या बढ़ी और पाकिस्तान की जनसंख्या घटी, ठीक है, ये चीज़ें रहती है, ठीक है। तो यहाँ पे ये समझने वाली बात है, जनसंख्या मतलब हमेशा नंबर से हम बात नहीं करते कि दस लोग थे, बारह हो गए, पंद्रह हो गए, इसके बारे में बात नहीं करते। जनसंख्या मतलब लिविंग स्टैंडर्ड के बारे में भी होता है और एक लाइफ सर्कल कितना बड़ा है इसके बारे में भी होता है कि कितने समय तक जी सकते हैं, इसके बारे में भी होता है। जापान के अंदर में अभी सबसे ज्यादा लोग लंबे समय तक जी पाते हैं। रीजन क्या है कि अच्छा स्टेट है, अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर है, अच्छी सुविधाएं लोगों के लिए, तो ये चीजें। और और भी देश होंगे बट मुझे अभी उसके बारे में नॉलेज नहीं। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे आगे बढ़ते हैं। चैप्टर नंबर 21 जहां पे हम बात करते हैं परिस्थितिकी के बारे में और उसके नुकसान और औद्योगिकरण के बारे में, किस तरह का एक सरकमस्टेंस बनता है, क्या कंडीशंस रहती है लोगों के, किस तरह से नुकसान, क्या चीजें बढ़ती हैं, इसके बारे में क्वेश्चन बनकर आता है। और चैप्टर नंबर 32 उपभोक्तावाद के बारे में, उपभोक्तावाद है क्या, कंज्यूमर किस तरह से देखता है, उसका दृष्टिकोण क्या है, अलग अलग दृष्टिकोण के हिसाब से क्या रूल रेगुलेशंस बने हुए हैं, कंज्यूमर को लेकर क्या कहा जाता है, इसके बारे में यहाँ पे आता है। तो टोटल बत्तीस चैप्टर आपके MHI-02 के अंदर में थे, जिसको हमने यहाँ पे कवर किया। 50 से ज्यादा टॉपिक को इस पूरे बुक के अंदर में हमने देखा। आपको 50 में से ऑलमोस्ट मान लो 20 टॉपिक मैंने यहाँ पे अंडरलाइन करवाया है। 20 टॉपिक को अगर आप अच्छे से पढ़कर जाते हो तो 20 में से ना चार से पांच टॉपिक कहीं नहीं जा रहे, आराम से आपके बुक में आ जाएंगे। यहाँ पे 20 भी मैं ज़्यादा बोल रहा हूँ, ठीक है। अगर मैं 10 टॉपिक भी इसमें से अगर आप सही तरीके से करते हो ना, तो 10 में से भी चार टॉपिक आपके आराम से एग्जाम के अंदर में आ जाएंगे। चार टॉपिक आप आराम से करके आ सकते हो। अगर जरूरी नहीं है कि आप पूरा पेपर सॉल्व करके आते हो, जरूरी ये रहता है कि आप एक क्वेश्चन सॉल्व करो पर बहुत अच्छे से करो जिसमें प्रॉपर नंबर मिल सके। और ये नंबर मिलेगा कैसे, तो इसके दो रीजन होते हैं। पहला होता है रिवीजन आपका, कि आपने कितना अच्छा रिवीजन किया है, कितना अच्छा प्रैक्टिस किया है, कितना अच्छा आपको लिखने का तरीका पता है। दूसरा तरीका क्या होता है, आपका नॉलेज, ठीक है। दोनों चीजें आपके बढ़ सकती हैं कैसे, हमारे The E Nub channel को सब्सक्राइब करें, जहां पे आपके बहुत सारे वीडियोस, हेल्पफुल वीडियोस आपको टाइम टू टाइम मिलने वाले हैं, जिससे आपके नंबर बूस्ट हो सकते हैं एग्जाम के अंदर में। आप जितने अच्छे तरीके से रिवीजन करोगे, आप अगर आप लास्ट फाइव ईयर की वीडियोस देखते हो, उसको स्टडी करते हो, तो साथ साथ में आप आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस भी करोगे। आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस करोगे, आपको टाइम मैनेजमेंट पता चलेगा, टाइम मैनेजमेंट पता चलेगा, आप उस हिसाब से मैनेज कर पाओगे, उसके हिसाब से लिख पाओगे, लिख पाओगे, अच्छे नंबर मिलेंगे। जरूरी नहीं है सारा पेज भरने वाला, सारा पेपर करने वाला अच्छा टॉपर आता है, कभी नहीं। अच्छा लिखने वाला, अच्छे तरीके से प्रेजेंट करने वाला टॉपर आता है। और देखो ये मैंने टॉपिक्स बता दिया आपको, तो अब यहाँ से इससे पास हो जाओ ये जरूरी नहीं है, इसके लिए आपको हार्डवर्क करना पड़ेगा, आपको आंसर राइटिंग प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, आपको टाइम मैनेजमेंट सीखना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद ही आपके अच्छे नंबर आने वाले हैं, ठीक है। अगर वो सब चीज़ें नहीं कर रहे हो तो नहीं आने वाले, बट रिकमेंड यही करूंगा कि लास्ट फाइव ईयर की वीडियोस जरूर देखिए, The E Nub के ऊपर में आपको मिल जाएगा। उसके लिए आपको मेंबरशिप लेना पड़ेगा, फिफ्टी नाइन रुपीज़ का डायरेक्टली आप मेंबरशिप ले सकते हैं यूपीआई के थ्रू पेमेंट करके।
The E nub YouTube पे, वहाँ से आपको वीडियोस मिल जाएंगी लास्ट फाइव ईयर की, उससे आप उसका बेनिफिट उठा सकते हैं। तो यहाँ पे मैं वीडियो एंड करूँगा। Thank you for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best. अगर आपके मन में कोई डाउट हो, कोई सजेशन हो, तो कमेंट बॉक्स आप सभी व्यूवर्स के लिए ओपन है, वहाँ पे अपना सजेशन या फिर डाउट दे डाल सकते हैं, वहाँ पे मैं आंसर आपको दे दूंगा। ट्वेंटी फोर इंटू सेवन हमेशा आपके लिए अवेलेबल हूँ। तो वीडियो यहाँ पे एंड करते हैं। Bye bye, take care, all the best.